सभी को राम राम जी, सनातन धर्म की जय और सभी को साधुवाद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अब तीसरे कार्यकाल में भारत के प्रधानमंत्री का नेतृत्व कर रहे हैं और आपको पता ही है अभी इटली के अंदर G7 summit चल रहा था। आज वैसे प्रधानमंत्री जी भारत लौट चुके हैं जी समिट, G7 summit को अटेंड करने के बाद, लेकिन प्रधानमंत्री जी जो G7 summit Italy में हुआ वहां पर जब गए हुए थे तो वहां से कुछ तस्वीरें निकल के सामने आ रही हैं। उस तस्वीरों के बाद आप खुद देखेंगे कि भारत जब जी एट टू थाउजेंड सेवनटीन, अ, दो हज़ार सात के समिट में था और आज के समिट में कितना फ़र्क है। हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं वो आज किस पोजीशन पे हैं और पहले की सरकारों में प्रधानमंत्री किस पोजीशन में होते थे। दो तस्वीरों को कंपेयर किया जा रहा है इस समय इंटरनेट के ऊपर। आप देखेंगे एक तस्वीर आपके सामने है जिसके अंदर आप देखेंगे ये सभी नेता खड़े हैं और हमारे उस समय के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी कहाँ खड़े हैं। लेकिन उसके बाद आज देखिए आप, आज वही समिट में सारे नेता खड़े हैं और उसी बीच में प्रधानमंत्री जी की पोजीशन क्या है। प्रधानमंत्री जी बिल्कुल उस सम, इस समय जो है इस पूरी टीम के अंदर जो है सेंटर में खड़े हैं, जो ये G7 Italia यानी कि इटली के अंदर जो G7 का ये पूरा समिट चला है। यानी कि आप खुद अंतर देख सकते हैं। एक समय था जब भारत को कहाँ खड़ा किया जाता था और आज का समय है भारत को कहाँ खड़ा किया जाता है। तो आप खुद समझ सकते हैं कि भारत इस समय किस पोजीशन पर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत को कितनी अच्छी पोजीशन पर लाकर खड़ा कर दिया है पूरे इंटरनेशनल फोरम के ऊपर। एक समय था जब भारत के प्रधानमंत्री को कहीं साइड पे खड़ा किया जाता था, लेकिन एक आज का समय है जब G7 का समिट हुआ इटली के अंदर, तो सभी नेताओं में प्रधानमंत्री जी सबसे सेंटर में खड़े थे। यानी कि आप खुद देख सकते हैं आज भारत किस पोजीशन पर है। और एक समय पहले था तब भारत को कहीं साइड पे खड़ा किया जाता था और कई बार तो पिक्चर से भी बाहर हो जाते थे, लेकिन आज आप देख सकते हैं बिल्कुल सेंटर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी खड़े हैं। पहला मास्टर स्ट्रोक, प्रधानमंत्री जी अब तीसरे कार्यकाल में भारत का नेतृत्व कर रहे हैं। और आप देख लीजिए पूरे संसार में इस समय भारत की कितनी ज़्यादा जो है बात हो रही है। इसीलिए हम सबको मिलकर भारत को जो है विश्व गुरु बनाना है, सबको अपनी अपनी कंट्रीब्यूशन देनी है, सबको अपने देश को आगे लेकर जाना है, तभी हमारा भारत जो है विश्व गुरु बन सकता है। देखते रहें JK media. धन्यवाद सभी को, राम राम, सनातन धर्म की जय, सभी का साधुवाद।